सोनिया गांधी को कांग्रेस संसदीय दल का नेता चुन लिया गया है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सोनिया गांधी के नाम का प्रस्ताव पेश किया, जिसे पार्टी के नेताओं ने एकमत से स्वीकार कर लिया। लगभग सतहत्तर साल की सोनिया गांधी इस साल फरवरी में राज्यसभा के लिए चुनी गई थी। कांग्रेस संसदीय दल का अध्यक्ष चुने जाने पर सोनिया गांधी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वह जनादेश खो दिया है जिसकी उन्हें तलाश थी, इसलिए उन्होंने नेतृत्व का अधिकार भी खो दिया है। केवल अपने नाम पर जनादेश मांगने वाले पीएम मोदी को राजनीतिक और नैतिक हार का सामना करना पड़ा। विफलता की जिम्मेदारी लेने के बजाय कल फिर से वे शपथ लेने का इरादा रखते हैं। उन्होंने चुनावी नतीजों पर कहा, हमारे लिए अपने देश में संसदीय लोकतंत्र स्थापित करने और संसदीय राजनीति को पटरी पर लाने का नया अवसर है।